अपने पसंदीदा शो के फुल एपिसोड देखने के लिए अभी डाउनलोड करें कि अपने पुल उन्हाज कोशिश की रादिका तुम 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 तो ऐसे सोरी जैसे तुम पूरे साल की नींद एक राद में पूरी करना चाहती थी अगर सुनिक कॉंपेटिशन होता तुमने कुम करन भी हरादी अटा कुई आ के तुम्हारे रूम का वाश्रों यूज पिर भी तुम्हें पता नहीं चला कल को कोई अगर आके हीरे, जवारात और गहने सारे चोरी गर के चला गया तो तो अजी मुझे तुम्हारे कोई बहाने नहीं सुनने समझी तुम बस कचोड़ी खाओ और मस्त से सो जाओ तेविम जी कुमारी बात तुनिये पिर ख्ञारे के वारे में बात कर रहे थे बोलु भाया जो कचोड़ी लेकर रहे थे वो तो में खायी है और और कौन सी कचोड़ी आयती घर में और तिफिम जी बीना बाती ही नाराज हो गया यद पर हमारी बात तक नहीं सुने कर दोने कर दो खोड़ा दो है किन आप आप एड एड दो कि दो कि अपवे एड एड दो पेरे दिल में तुने रादिका को वो जगर दे दी है जो कभी काया की थी तिविम तुम्हारे सिंपती के जरिये ही मैं तुम्हारे करीब हाऊगी अब ठीक लग रहा है हमने तो कोई कचोरी ने काई थी फिर तिविम जी को किस ने क्या बता दिया उसी कुस्से में हमारी बात तक नहीं सुनी तुरी सुरी सुरी माजी माफ कर दीचे गलती से हो गया क्या सुरी रादिका इतनी देर सोने के बाद भी तुम्हारी नेन पुरी नहीं होई क्या हाथ होती है आलस्पन के ना तुमसे घर संभाला जा रहा है और ना पती का खयार रख रही हो तुम्हारी इस लापरवाही की वज़े से महमानों को तकलीफ हो रही है कल पिचारी काया दिव्यम को खाना देने आई थी तो अच्छा हुआ कि एन मौके पर हम पहुच गए और हमने अपने बच्चे के लिए खाना परोज दिया हाज तक कभी ऐसा नहीं हुआ है कि दिव्यम के घर आए बिना हम चैन से सो गए हूं लेकिन तुम पत्नी हो खर के भी पत्नी धर्म अच्छे से नहीं निभा सकती हो गोडे गदे बेच पर के सो रही थी पहले दो भहुत उचकर ही है कि माझी हमें अच्छे सा द्म्मेदारी निभाइँ और जब जब था तो क्या हुआ है? यहाल है माझी अच्छे सूंचे ह्ल की लिए हमें माफ कर दीजिये आगे से इसा नहीं होगा राथिका, फिरसे वहीरा, तुम ठक्ती नहीं हो, क्या. जब से तुम शादी करके इस घर में आया हो, दिन बर में हम चार बड यह सुनते रहते हैं. और अगले दिन तुम पिर भही हा करती रहती हो. राथिका, तुम से सच में कुछ नहीं हो का. तुम्हें काम करो, किछन में जाओ, और फ्रिज में से कचौरी निकाल करके ठूसो! निल पिन किरा दिया हमारा माची को भी ऐसा रखते हैं कि हमने कचौरी खाई है और अब कैसे बताएं सबको कि हमने कुछ नहीं खाया है क्या बात है मस्त मस्त कचौरी गोलू, तुने कल रात कोई कचौरी खाई थी ना? अब फिर से कचौरी मह बाहा कर खा रहा है नहीं नहीं माँ, यह रात वाली कचौरी ही है वो राधिका केस से की कल राधिका ने काया थै कि वो दिव्यम के साथ खाई गी पर शायद उसने खाई ने, वैसी की वैसी रखी थी फिर सुझा, मैं ही खा लेता हूं क्या है अन्ने का अपमान नहीं माचेए गोलू, मेरे बात तु सुन इसका मतलब राधिका ने कचौरी खाई नहीं थी कल रात को यह ने बेकार में उस पर इसना चिला दिया यार, मुझे राधिका से बात करने हो कि कि वो है कहां पर इतने बरतन है इस घर में की खतमोने का नाम ही नहीं ले रहे जितने धोते जाओ उतने भढ़ते जा रहे देवरानी जी, कल किसी के सर में दर्थ था क्या ऐसा लग रहे है कि इस ग्लास में किसीने दवाई मिला दर पानी पिया हूँ अमें तो ऐसा कुछ भी नहीं आदे भाभी, दिखाईए तो अरे, अरे, नोकरानी जी, आप यहाँ है अचली मेरे कमरे में बहुत जादा धूल मिट्टी हो गई है और मुझे बहुत जादा ऐलर्जी होती है और हाँ, मैंने गलती से ना पाउडर पी गिरा दिया है तो प्लीज उसे भी साफ कर दीजे, वरना मैं तो गिर जाओंगी ना गाया यह नोकरानी नैं कली भाबी है हमारी जेठानी और गोलु भया की पत्नी सॉरी, मुझे पता नहीं था जब से मैं यहां आई हैं, मैंने इनने सिफ काम करते देख तो प्लीज लगा कि यह कर की नोकरानी है काया अब घर पे काम करने से कोई नोकरानी नहीं बन जाता सौरी कली भाबी आप प्लीस मेरा कमरा साफ कर दीजे प्लीस कली भाबी आप जा कर प्लीस काया का कमरा साफ कर दीजे ये ये बड़तर हम कर लेंगे लाइए देवरानी तो देवरानी, उनकी बहन ने भी हमें नौकरानी बना रख है अब दादिका, सौरी, मैंने कली बाबी को एक तो नौकरानी बोल दिया और उपर से मैंने उनको अपना कमरा साफ करने कह दिया मुझे दूल मिट्टी से अलर्ची है ना, वरना मैं नहीं कहती कुई बात नहीं कहा है अर रादिका, कि मुझे देदे, मैं बरतन साफ कर लेती हूँ मुझे बरतन साफ करने में तो कुई दिक्कत नहीं है अब काया, लेकिन तुम रहने दो, ये काम हम कर लेंगे तुम्हारी अभी तक तब है सईसे ठीक नहीं हुए ना, लाव हमें देदो, लाव मैं ठीक हूँ, इतना तुम्हे करी सकती हो ना और तुम टिंशन मतलुक काया, तुम तो बहुत बदल गई हो पहले एक चमश तक ने उठाती थी और अब, अब इतनी सारे काम करने लग गई हो खुछ से रादिका, जी वो मुझे तुम से अकेले में कुछ बात करनी है विम को रादिका से अकेले में क्या बात करनी है कहीं कर रात के बारे में तुने बता रहा कुछ हाँ, भूलिये न, रवन जी. रादेकाम, मैंने तुमसे का मुझे अकेले में बात करनी. कोई बात नहीं, मैं बात में आ जाती हूँ. वैसे, दिवरानी जी, आपना वो इलेक्टरिशन और वो पलंबर को बुला लीजिए. क्यों मावी? वो आपके बात्रूम का गीजर खराब है न, और बाहर वाले बात्रूम में पानी नहीं आ रहा. लेकिल अभी तो हम नहाय थे, तब तो गीजर बिगड़ा हुआ नहीं था. दिवरानी जी, कई बारना चीजे बिगड़ने में वक्त नहीं लगता. कभी-कभी एक रात में ही चीजे बिगड़ जाती है. अरे, नौकरानी जी. सॉरी, मेरा मतलब कली जी, आपको ना आंटी सबजी लेने के लिए बुला रही है. जल्दी जाए नीचे. एक तो इस घर में सबको हर काम के लिए जिफ हम ही नजर आ रहे हैं. गदा बना के रखती है. कली ये कर दो, कली वो कर दो. हटो. रादिका. हाँ काया, कुछ रही है था तुम्हे? इससे पहले मेरी पोल गलत तरीक से खुले. मैं ही रादिका को ये बात बता देती हूँ. हाँ, वो मुझे कपड़े प्रस करवाने थे. और तुम्हारे पास अगर सर्दी की दवाई होगी तो वो भी दे देना. कल रात से मुझे बहुत सर्दी लग गई है. कैसी सर्दी लगई काया? ठीक होना तो? कि दर अशल रादिका, गल रात को ना मेरे बातरूम में पानी नहीं आ रहाता. तो मैं इसलिए तुम्हारे बातरूम में नाने आ गए थी. मैंने तुम्हें उठानी की बहुत कोशिश की. पर तुम उठी ने. शायद कचवरी खाके सू गए थी. कचोरी हमने नहीं खाई एक आया सुरी रादिका मुझे लगा कि तुमने खाई थी खेर हमारे उठाने पर तुम उठी नहीं और जब हम तुम्हारे बात्रूम में गए तो हमसे गीजरी नहीं चल रहा था रायद वोल्टेज की तिककत थी सुरी तुमसे बिना पूछे तुम्हारा बात्रोम यूस किया कि अले के तुम्हारे गों का वाश्टूम यूस कर गया फिर भी दूम्हें पता नहीं चला यू तो दिर्विए ची होगी तुम्हारे बात्रूम का नल भी ठीक करा देंगे और तुम यहाँ पर बैठों तुम्हें सर्दी की दावा देते हैं, हाँ, बैठो, बैठो, अरामेश तुम्हारी कमरे का बातरूम नहीं, बलकि पूरा कमरा चाहिए मुझे रातिका इसमें तो लिखा है कि लड़कियों को ब्राइट ग्रीन या यलो पहन करके जाना है बड़ा ही अजीब सा ड्रेस कोड है, ब्राइट ग्रीन या यलो तुम्ही ने हमें कहा था कि हम जल्दी से तयार होकर रहे इसपर हम कोई गड़ पर नहीं होने देंगे अशली बार हमारी वज़े ते दव्यम के कब बहुत नुकसान हो गया था लेकिन इसपर कोई नुकसान नहीं होगा राधिका बेटा जी माजी, हमने सुना तुम दव्यम के साथ बाहर जा रही हो हां माजी, एक म्यूजिकल इवेंट है वही पर जा रहे यह अरे वाब, इसमें तो लिखा है कि दो लोगों के साथ कोई तीसरा भी जा सकता है तो माजी, आप हमारे साथ चल लीजे ना, पिछली बार आप नहीं जा पाई थी नहीं रादिका बीटा, हमें ऐसे सब म्यूजिकल इवेंट्स में जाना पसंद नहीं है क्या यह बहुत देरा तक चलते हैं और हमसे इतनी देरा तक जगा नहीं जाता है अबे तो अबे से नहीं राने लगी है अगर हम तुम्हारी या तुम्हारी बहन के उम्र के होते हैं तो जरूर चलते हैं अरे हाँ, माजी, हम काया को ले जा सकते हैं काया को? हाँ माजी, अगर आपको कोई दिक्कत नहीं हो तो हम काया को ले जाते हैं वो भार जाएगी तो उसे अच्छा लगेगा और उसका मन भी बहल जाएगा और वैसे भी संगीत सुनना मानसी स्थिती के लिए भी अच्छा होता है कहे तो तुम सही रही हो लेकिन उसके पास जाने के लिए साड़ी नहीं होगी ना तुम्हें काम करो ना राधिका, तुम अपनी साडियों में से कोई एक साडी दे दो उसको, ठीक है, हम देखते है, रुको हम बताते हैं, हम, यह साडी, यह साडी काया पर अच्छी लगेगी, हाँ, दुबली पतली जो है काया, हाँ माची लेकिन, रणिखा हुआ है, अरे राधिका, ड्रेस कोड तो सर्फ खास महमानों के लिए होता है, उनके साथ जो जाता है, उनके लिए कोई ड्रेस कोड नहीं होता है, तुम आज तक अभी ऐसे म्यूजिकल इवेंट में गई नहीं होना, इसलिए तुम्हें नहीं पता है, एक काम करो, ये साड़ी काया को दे देना, ठीक है माची, हम काया को दे देंगे रादिका, एवेंट के लिए लेट हो रहा है, तुम तयार हुई की नहीं? रादिका, मुन्ना, पहले पानी पी ले ले ये क्या पहना है तुम मेरा दिकाव? देफिम जी, ये रंग हमारी आखों में भी बहुत ज़्यादा चुप रहे है लेकिन पास में ड्रेस कोड में ये ही लिखा हुआ है नहीं, उसमें कुछ और लिखा हुआ था प्लादिका, पड़ो वाही तुम तो वाही तुम पिंक लिखा है लेकिन उन्हें तु कुछ और पड़ा था तुम क्या कहना चाहती हुआ? कि ये कार्ड पे जो लिखा हुआ था वह अपने अब चेंज हो गया? नहीं ना? देख क्या रही हो, रादिका जाओ, जल्दी जाके चेंज करके आओ तुम जी लेकिन ये वाला कॉंबो तो या, कुमार पास पिंक साड़ी नी, उप्यस इतनी सारी पिंक साड़ी हैं, चलो तुम जी लेकिन वो ये ये या, लेकिन रादिका ने वो साड़ी दे दिया किसको? किसे किसे कि दा हो, तुम जी वो ये जी लेकिन वोकाना साड़ी हो. हूआ हैं? झाल झाल वह असली ड्रेस कोट के कप्रे तो कहने पेने हैं तो इससे अच्छा काया चली जाए दिवियम के साथ बूरी घर वाली ना सही आधी घर वाली आ, मेरा मतलब है, साली ही सही क्यो दिवियम बेठा जाही काना मैंने क्या हुआ, मैंने कुछ कलते करती? यहांने काया, कोई गल्टी नि हुई है हमसे होई है नादिका, मैंने तुमसे कह था था, के बास को डंक से पढ़ लेな तुमें लिद सकती था कोई बात नी मुनना, तुम और काया जाकर के कार में बेड़ो हम अपनी सारी राधिकाओं को दे देते हैं, वो बदल कर आजाएगे. नहीं, मैं फिर से एवेंट में लेट नहीं हो सकता, मैं जा रहा हूँ, मैं गोलु भया को अपने साथ लेगा हूँ. अरे, मेरे साथ? अरे, लेकिन वहां तो कपन? चालो, बहुत हो गया. अरे? क्या पायदा, मेरे इतना तैयार होने का, जब दिव्यमक्केला ही चलाएगे, उराव प्लाण फ्लॉप पोग्या? नहीं, नहीं करूँ मैं. आप बताएगे. आप भेड है युदियागे. आप भेड बताएगे. आप भेड़े. आप भेड़े. आप भेड़े. प्लान फ्लॉप नहीं हुआ है, अगर तुम दद्धिम के साथ नहीं गई, तो वो राधिका भी नहीं जा सके. प्लान काम्याब हुआ है, चाचु के तो पास मलें, किसी म्यूजिकल इवेंट के है, और किसी क्लाइन ने दिये हैं, कपल एंट्री है, बड़े-बड़े नामी बिजनस्मेन भी आने वाँ जाओ, इसमें ड्रेस कोट भी लेका है, वही पेहन के जाने हुआ है, तो फिर आज तुम चाँ, थायार होगा, तुम अपनी साडियों में से कोई एक साड़ी दे दो उसको, ठीक है, हम देखते हैं अच्छार को हम बताते हैं, हाँ? अभी तो बस शुरुआत है, काया बिटा, तुमने अभी से हार मान ली, कल तुमने हमसे जो कुछ भी कहा था, वो सच तो है, ना? तेरे दिल में तुने राधिका को वो जगह दे दी है, जो कभी काया की थी काया, यहाँ आओ अभी तुमने हमारी बात पूरी सुन ही लिये, तो हमें हमारे एक सवाल का सससच जवाब देना, क्या तुम्हारे मन में अभी दिव्यम के लिए परवा है, क्या तुम सच में आज भी दिव्यम से प्यार करती हो, अब देखिए मन अति सुन्दर गंगल प्लेपर टीवी से पहले